हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ टमाटर और प्याज की बहुत ही चटपटी सी चटनी और उसके साथ बहुत ही टेस्टी और Healthy Paratha की रेसिपी। जी हाँ दोस्तों, ये पराठा जितना टेस्टी है उतना ही हेल्दी भी है। तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपका पराठा जो है कैसा बना था। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो पहले हम चटनी बनाएंगे, उसके लिए मैंने गैस पे पैन रखा है और मैं इसमें ले रही हूँ एक छोटी चम्मच मस्टर्ड ऑयल। गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे और मैंने तीन टमाटर को बीच से इस तरह से काट लिया है और इसको हम इस तरह से कटे हुए साइड को नीचे करके और इसे रखेंगे। साथ में लेंगे दो हरी मिर्च और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ। मैंने यहाँ पे लिया है छोटी चौथाई से भी थोड़ा कम नमक। इसको ऊपर से हम इस तरह से स्प्रिंकल कर लेंगे। इससे क्या होगा कि टमाटर जो है जल्दी से पक जाएगा। अब हम इसे कवर करेंगे छः से सात मिनट के लिए। लो फ्लेम पे पकने देंगे और तब तक हम पराठे के लिए स्टफिंग तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने भुना हुआ चना लिया है आधा कप और मैं ले रही हूँ ग्राइंडिंग जार और इसका हम फाइन सा पाउडर बनाकर तैयार करेंगे। तो मैंने चने को पीस लिया है और एकदम फाइन सा पाउडर मैंने बना के तैयार कर लिया है। इसमें थोड़ा भी चना जो है बिल्कुल भी खड़ा नहीं है। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटे साइज़ का प्याज जिसे मैंने बारीक काट लिया है, तीन से चार लहसुन की कलियां, इसे भी मैंने बारीक काट लिया है, दो हरी मिर्च, हरी मिर्च को भी बारीक काट के ऐड करें, स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे, छोटी चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच अजवाइन, अजवाइन को इस तरह से हाथों पे क्रश करके ऐड करेंगे, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और यहाँ पे मैंने लिया है भरवा मिर्च, जो लाल वाली भरवा मिर्च होती है मैंने उसे ले लिया है। अगर आपके पास नहीं है तो आम का अचार भी या उसका मसाला ले सकते हैं। एक छोटी चम्मच नींबू का जूस और दो छोटी चम्मच हम मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और इस तरह से मसलते हुए मिक्स कर लेंगे। इसमें हमें पानी वगैरह ऐड करने की ज़रूरत नहीं। अगर ये जो स्टफिंग है ज़्यादा ड्राई लगता है तो आप इसमें एक चम्मच ऑयल और ले सकते हैं। तो हमारी स्टफिंग बनके तैयार है। अब हम टमाटर को चेक करेंगे। टमाटर जो है बिल्कुल अच्छे से पक चुका है और जब टमाटर पक जाता है तो इसका जो छिलका है अपने आप निकल जाता है। गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और इसे हम ठंडा होने देंगे। जब तक टमाटर ठंडा हो रहा है हम आटा गूंथ कर तैयार करेंगे। तो मैं एक कप ले रही हूँ गेहूं का आटा, छोटी चौथाई चम्मच नमक ऐड करेंगे, मिक्स करेंगे और थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करके जैसे हम नॉर्मल पराठे या रोटी का आटा लगाते हैं बिल्कुल उसी तरह से हमें गूंथ कर तैयार कर लेना है। तो ये हमारा जो डो है मैंने इसे रेडी कर लिया है। अब हम इसे कवर करके साइड में रखेंगे और हम फटाफट से चटनी बनाकर तैयार करेंगे। तो टमाटर जो है ठंडा हो चुका है, इसका छिलका जो है बिल्कुल आसानी से निकल जा रहा है, आप देख सकते हैं। छिलका निकाल लेंगे और इसे या तो चॉपर में या फिर हम जार में ऐड करेंगे। अगर आप चॉपर में कट कर रहे हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन ग्राइंडिंग जार में आप पीस रहे हैं तो जार को हमें रुक रुक कर चलाना है, मिक्सी को डायरेक्ट नहीं चलाना है। तो यहाँ पे मैंने टमाटर की जो चटनी है पीस ली है, इसे मैं बाउल में ट्रांसफ़र कर ले रही हूँ। एक बारी कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा धनिया और एक बड़े चम्मच कटी हुई प्याज, आधी छोटी चम्मच मस्टर्ड ऑयल और दो तीन पिंच के करीब हम नमक ऐड करेंगे। नमक बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करना है क्योंकि हमने पहले भी ऐड किया है। तो हमारी चटनी बनके तैयार हो गई है। अब हम पराठे बनाएंगे। तो हम आटे की लोइयां बनाकर तैयार कर लेंगे, जैसे हम नॉर्मल पराठे वगैरह बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से। इस तरह से एक लोई को हम रोल करेंगे, सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसे हम नॉर्मल रोटी के जैसा बेलकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने नॉर्मल रोटी बना ली है। अब हम इस तरह से बीच से चीरा लगा लेंगे और फिर हमने जो सत्तू का मसाला बनाकर तैयार किया है चने वाला, उसे हम इस तरह से एक साइड में थोड़ा सा रखेंगे और इसे उठाते हुए फोल्ड करेंगे। किनारे से हम इस तरह से प्रेस कर लेंगे ताकि मसाला निकले नहीं। और फिर दूसरे चम्मच हम इसके साइड में रखेंगे और फिर इसे फोल्ड करेंगे और फिर से हम किनारों से अच्छे से सेट कर लेंगे। इस तरह से हम तीन स्पून मसाला जो है इसमें भरेंगे। तो इस तरह क्या होगा कि हमारे जो पराठे हैं, आप किसी भी तरह से इसे खोलेंगे तो आपके पराठे में जो है मसाला चारों तरफ से भरा हुआ दिखाई देगा। और अब इसे हम सूखा आटा डस्ट करके और हल्के हाथों से बेल लेंगे। तो ये हमारा जो पराठा है बनके तैयार हो गया है। अब हम इसे सेक लेंगे। तो जैसे नॉर्मल हम पराठे रोटी सेकते हैं बिल्कुल उसी तरह से सेकना है। तो पराठे को मैंने तवे पे ऐड कर लिया है और एक साइड से जब सीख जाए तो हम इसे पलट के ऑयल या घी जो आपको पसंद हो आप लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे घी लगा ले रही हूँ और दोनों साइड से अच्छे से हमें पराठे को पलटते हुए सेक लेना है। तो ये हमारा जो पराठा है बन के तैयार हो गया है। तो बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी पराठा है। आप इसे नाश्ते में बनाइए या फिर कहीं ट्रैवलिंग के लिए जा रहे हैं तो आप इसे बना के लेके जा सकते हैं, क्योंकि ये बहुत चटपटा भी होता है और जल्दी ख़राब भी नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। साथ ही वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करिए।